इस कहानी की शुरुआत में हमें magical fairy land Pixie Hollow के बारे में बताया जाता है, जहां पर tinker bell और बाकी की फेरी रहती है और पिक्सी होलो के पास ही एक और मैजिकल फेरी लैंड था, जिसका नाम था विंटरवुड। विंटरवुड में चारों तरफ सिर्फ बर्फ ही बर्फ थी और वहां पर विंटर फेरी रहती थी। इसके बाद हम पिक्सी होलो में tinker bell फेरी को देखते हैं, जो विंटर फेरीज के लिए बास्केट बना रही थी, क्योंकि विंटरवुड में बर्फ की वजह से घास के लंबे मैदान नहीं थे, जिसकी वजह से वो खुद के लिए टोकरी नहीं बना सकते थे। tinker bell टोकरी बनाने के दौरान अपने दोस्तों से भी बातें करती है और उन्हें विंटरवुड के बारे में बताते हुए कहती है कि वो एक दिन विंटरवुड में जरूर जाएगी, क्योंकि विंटरवुड में जाना उसका हमेशा से सपना था। tinker Fairy की बात सुनकर उसके दोस्त उससे विंटरवुड में जाने से मना करती है, क्योंकि अगर वो विंटरवुड में गई तो उसके पंख बर्फ में ठंड की वजह से जम जाएंगे। अब एक फेरी हॉर्न बजाकर सभी को बताती है कि टोकरियां लेने के लिए विंटरवुड से स्नो आउल आ गए हैं। फेरी मेरी सभी फेरी को जल्दी से बास्केट रेडी करने के लिए कहती है और इसके बाद स्नो आउल एक एक करके टोकरियां लेकर विंटरवुड की तरफ निकल जाते हैं। लेकिन एक आउल अच्छे से नहीं उड़ पा रहा था और उसे देखकर ऐसा लग रहा था कि जैसे वो पहली बार उड़ रहा हो। स्नो आउल फेरी मेरी को शिपमेंट का ऑर्डर देता है, जिसमें विंटर फेरीज को अभी बीस टोकरियों की और जरूरत थी। ऑर्डर मिलने के बाद फेरी मेरी पिक्सी होलो की सभी फेरीज को जल्दी से टोकरियां बनाने के काम पर लगने के लिए कहती है, क्योंकि उन्हें ऑर्डर अगले दिन तक पूरा करना था। अगले सीन में हम एक रेबिट को देखते हैं जो एक बटरफ्लाई को पकड़ने के लिए उसके पीछे भाग रहा था। tinker bell उस रेबिट को रोकती है और फोन फेरी की मदद करती है। फोन फेरी दरअसल एक एनिमल फेरी थी जो पिक्सी होलो के सभी जानवरों को विंटरवुड में भेज रही थी ताकि वो विंटरवुड में जाकर सो सके। फोन फेरी को सभी जानवरों को विंटरवुड में भेजने में प्रॉब्लम हो रही थी, लेकिन tinker bell की मदद से वो पिक्सी होलो के सभी जानवरों को विंटरवुड में भेज देती है। एक रेबिट अभी भी विंटरवुड में जाने से डर रहा था, लेकिन tinker bell किसी तरह उस रेबिट को भी विंटरवुड में भेज देती है। विंटरवुड को पास से देखकर tinker bell विंटरवुड में जाने के लिए एक्साइटेड हो जाती है, क्योंकि tinker bell का बचपन से सपना था कि वह विंटरवुड में जाए। लेकिन फोन फेरी tinker bell को विंटरवुड में जाने से मना करती है और उसे समझाती है कि पिक्सी होलो की फेरीज को विंटरवुड में जाना मना है, क्योंकि विंटरवुड में हमारे पंख फ्रीज हो जाएंगे। लेकिन tinker bell फोन फेरी की बातों पर ज्यादा ध्यान नहीं देती और विंटरवुड में आ जाती है। विंटरवुड में आकर tinker bell बहुत खुश थी और स्नोफॉल को एंजॉय कर रही होती है कि तभी अचानक से उसके पंख चमकने लगते हैं और उसे किसी छोटे बच्चे के हंसने की आवाज सुनाई देती है, जिसे सुनकर वो पूरी तरह से हैरान थी। अब अचानक से फोन फेरी tinker bell को वापस से पिक्सी होलो में खींच लेती है। tinker bell फोन फेरी को बताती है कि विंटरवुड में अचानक से उसके पंख चमकने लगे थे, लेकिन फ़ोन फेरी को tinker bell की बातों पर विश्वास नहीं होता। फ़ोन फेरी को लगता है कि विंटरवुड जाने की वजह से tinker bell के पंखों में कोई प्रॉब्लम आ गई है, इसीलिए वो जल्दी से tinker bell को डॉक्टर फेरी के पास ले आती है, जहाँ पर डॉक्टर फेरी tinker bell के पंखों को अच्छे से चेक करती है और बताती है कि tinker bell के पंख बिल्कुल ठीक है। अगले सीन में हम tinker bell को बाकी के फेरिस के साथ देखते हैं, जहाँ पर tinker bell सारी फेरिस को विंटरवुड में अपने पंखों के चमकने वाली बात बताती है, लेकिन किसी भी फेरी को tinker bell की बातों पर विश्वास नहीं था। इसके बाद tinker bell पिक्सी हॉलो के लाइब्रेरी में आ जाती है, क्योंकि अब वो किसी भी तरह से इस बात का पता लगाना चाहती थी कि आखिर विंटरवुड में उसके पंख चमकने क्यों लगे थे। लाइब्रेरी में tinker bell को विंग के शेप की एक बुक मिलती है, जो काफ़ी ज़्यादा मिस्टीरियस थी, क्योंकि tinker bell के छूते ही वो बुक हवा में उड़ने लगती है। tinker bell जब उस बुक को पढ़ती है तो उसे पता चलता है कि बुक के कुछ पन्नों को तो एक बड़े से कीड़े ने खा लिया था, जिसकी वजह से tinker bell को उसके सवालों के जवाब नहीं मिल पाते। लाइब्रेरी में एक फेरी tinker bell को बताता है कि इस बुक के राइटर का नाम मिस्टर कीपर है और विंटरवुड में रहते हैं, इसीलिए अगर तुम विंटरवुड में जाओगी तो तुम्हारे सवालों के जवाब मिल जाएँगे। मिस्टर फेरी के बारे में जानकर tinker bell बहुत खुश होती है और विंटरवुड में जाने के लिए गर्म कपड़ों को बनाती है ताकि वो विंटरवुड में खुद को ठंड से बचा सके। अब इससे पहले कि tinker bell सभी से छुपकर विंटरवुड में जाती, उसके फ्रेंड्स उसे देख लेते हैं। tinker bell के फ्रेंड्स उसे विंटरवुड में जाने से मना करते हैं क्योंकि वहाँ पर पिक्सी हॉलो के किसी भी फेरी का जाना मना था और अगर tinker bell विंटरवुड में जाती है तो उसे बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन tinker bell अपने दोस्तों की बातों पर ज़्यादा ध्यान नहीं देती और उनसे कहती है कि मुझे विंटरवुड जाना ही होगा क्योंकि मैं किसी भी तरह विंटरवुड में अपने पंखों के चमकने के मिस्ट्री को सोल्व करना चाहती हूँ। tinker bell की बात सुनकर उसके फ्रेंड्स उसे विंटरवुड में जाने में मदद करते हैं और चुपके से उसे टोकरी में बिठा देते हैं। कुछ समय बाद वहाँ पर स्नो आउल आ जाते हैं, जो टोकरी के साथ ही tinker bell को भी अपने साथ उड़ाकर विंटरवुड में ले आते हैं। विंटरवुड में आकर tinker bell बहुत खुश होती है, क्योंकि फाइनली वो विंटरवुड में आ चुकी थी। tinker bell विंटरवुड की खूबसूरती को एंजॉय कर ही रही थी कि तभी अचानक से बास्केट नीचे से खुल जाता है, लेकिन tinker bell किसी तरह टोकरी को पकड़ लेती है और नीचे गिरने से बच जाती है। अब स्नो आउल ने भी tinker bell को देख लिया था, इसीलिए वो काफ़ी ज़्यादा डर गया था। tinker bell किसी तरह टोकरी को वापस से बंद करके टोकरी के अंदर आ जाती है, लेकिन स्नो आउल डर की वजह से जल्दी टोकरी को नीचे रख देता है, जिससे टोकरी बाकी की टोकरियों से टकरा जाती है और tinker bell टोकरी के साथ ही नीचे गिर जाती है। इसके बाद tinker bell टोकरी के पीछे छुप जाती है और अब यहाँ पर विंटरवुड के किंग लॉर्ड मिलोरी भी अपने स्नो आउल पर बैठकर आ जाते हैं और देखते हैं कि काम अच्छे से चल रहा है या नहीं। लेकिन इस दौरान जब tinker bell नीचे गिरी अपनी विंग बुक को लेने की कोशिश करती है तो गलती से वो बुक लॉर्ड मिलोरी के पास चली जाती है और लॉर्ड मिलोरी अपने असिस्टेंट स्लेट को वो बुक देकर उसे कीपर को देने के लिए कहते हैं। लॉर्ड मिलोरी का आदेश मिलने के बाद स्लेट विंग बुक को लेकर कीपर को देने के लिए निकल पड़ता है। tinker bell जब स्लेट को विंग बुक ले जाते हुए देखती है तो स्लेट का पीछा करने लगती है। स्लेट का पीछा करते हुए tinker bell विंटर हॉल में पहुँच जाती है, जहाँ पर वो छुपकर एक विंटर फेरी पेरीविंकल और कीपर डिवे को देखती है। पेरीविंकल डिवे को बताती है कि कल एक बार फिर से उसके पंख चमकने लगे थे और यहाँ आश्चर्यजनक रूप से tinker bell के पंख भी चमकने लगते हैं। पेरीविंकल और डिवे आपस में बातें कर ही रहे थे कि तभी अचानक से tinker bell को कोई अनजानी शक्ति खींचने लगती है और उसे पेरीविंकल के पास ले आती है। पेरीविंकल के पास आने पर tinker bell और पेरीविंकल दोनों के पंख चमकने लगते हैं और वो दोनों एक दूसरे को देखकर पूरी तरह से हैरान होती है। इसके बाद पेरीविंकल और tinker bell डिवे से अपने पंखों के चमकने के बारे में पूछती है, जिसके बाद डिवे tinker bell और पेरीविंकल को एक जायंट स्नो क्रिस्टल की मदद से स्नो हॉल के ऊपर ले आते हैं। अब एक मिस्टीरियस लाइट जब पेरीविंकल और tinker bell के विंग्स के ऊपर से होकर गुजरती है तो सामने की दीवार पर एक बेबी की तस्वीर बन जाती है जो हंस रही थी और tinker bell जब पहली बार विंटरवुड में आई थी तो उसे इसी बेबी की लाभ सुनाई दे रही थी। छोटी बेबी की हँसी से एक रोशनी निकलती है जो आगे चलकर दो हिस्सों में बढ़ जाती है, जिसमें से एक हिस्सा पिक्सी ओलो के पिक्सी डस्ट ट्री के पास गिरता है, जिससे tinker bell का जन्म होता है और वहीं दूसरी तरफ़ बेबी लाफ की दूसरी रोशनी विंटरवुड में गिरती है, जिससे पेरीविंकल फेरी का जन्म होता है, यानी कि tinker bell फेरी और पेरीविंकल फेरी दोनों जुड़ा बहने हैं। अब लॉर्ड मिलोरी भी विंटर हॉल में आ जाते हैं, जो डिवे से विंग बुक के बारे में पूछते हैं कि कहीं पिक्सी ओलो से कोई फेरी विंग बुक को विंटरवुड में तो नहीं ले आई, और अगर सच में कोई फेरी विंग बुक को पिक्सी ओलो से विंटरवुड में ले आई है तो तुम उसे वापस से पिक्सी ओलो में भेज दो। tinker bell और पेरीविंकल ऊपर से लॉर्ड मिलोरी और डिवे की बातें सुन रही थी। अब लॉर्ड मिलोरी वहाँ से चले जाते हैं, जिसके बाद डिवे पेरीविंकल और tinker bell से बोलते हैं कि तुम दोनों के पास कुछ समय बाकी है, जिसमें तुम दोनों सभी से छुपकर साथ में समय बिता सकती हो। अब tinker bell ठंड से बचने के लिए अपने द्वारा बनाए गए गर्म कपड़े पहन लेती है और पेरीविंकल tinker bell को अपने घर ले आती है, जहाँ पर वो tinker bell को वो चीज़ें दिखाती है, जिसे उसने आज तक इकट्ठा किया था। tinker bell ये देखकर हैरान थी, क्योंकि अब तक उसे लग रहा था कि सिर्फ़ वो ही खोई हुई चीज़ों को इकट्ठा करती है। tinker bell और पेरीविंकल विंटरवुड में खूब एंजॉय करती है और साथ में एक साथ अच्छा समय बिताती है। पेरीविंकल tinker bell को अपनी दोस्तों गिलिस और स्पाइक से भी मिलवाती है। पेरीविंकल की फ्रेंड्स tinker bell से मिलकर बहुत खुश होती है और tinker bell को भी ग्लिस और स्पाइक से मिलकर काफ़ी अच्छा लगता है। इसके बाद वो सभी साथ में स्नो स्लाइडिंग करती है और खूब एंजॉय करती है। रात होने पर tinker bell पेरीविंकल के घर के बाहर आग जलाकर खुद को गर्म रखने की कोशिश करती है और इस दौरान उसे एक आइडिया आता है कि जिस तरह विंटरवुड में आग जलाकर खुद को गर्म रखकर विंटरवुड की खूबसूरती को एंजॉय कर रही है, ठीक उसी प्रकार अगर वो किसी तरह पिक्सी ओलो में विंटर सीज़न ला दे तो पेरीविंकल भी पिक्सी ओलो में आकर वहाँ की खूबसूरती को एंजॉय कर सकती है। tinker bell इस बात को पेरीविंकल को बताती है, लेकिन इस दौरान tinker bell के द्वारा जलाई गई आग की वजह से बर्फ़ मेल्ट हो जाती है, जिससे tinker bell नीचे गिरने लगती है, क्योंकि ठंड से बचने के लिए पहने गए गर्म कपड़ों की वजह से वो उड़ भी नहीं पा रही थी। अब इससे पहले कि tinker bell नीचे गिरती, वहाँ पर डिवे अपने जायंट केट के साथ आ जाता है, जो tinker bell को नीचे गिरने से बचा लेते हैं। डिवे tinker bell से कहते हैं कि अब तुम्हें वापस से पिक्सी ओलो चले जाना चाहिए, क्योंकि पिक्सी ओलो की फेरिस को विंटरवुड में आना सख्त मना है। और अगर किसी ने तुम्हें यहाँ देख लिया तो प्रॉब्लम हो सकती है। अब ना चाहते हुए भी tinker bell को अपनी बहन पेरीविंकल को अकेले छोड़कर पिक्सी ओलो वापस जाना पड़ता है। लेकिन वहाँ आने से पहले पिक्सी ओलो और विंटरवुड के बॉर्डर पर जब tinker bell और पेरीविंकल आखिरी बार गले मिलती है तो tinker bell पेरीविंकल के कान में बताती है कि मैं तुम्हें पिक्सी ओलो में ज़रूर ले आऊँगी और कल तुम मुझे इसी जगह पर मिलना, क्योंकि मेरे पास एक प्लान है। इसके बाद tinker bell वापस से पिक्सी ओलो में आ जाती है और पेरीविंकल डिवे के साथ वापस चली जाती है। पिक्सी ओलो में वापस आकर tinker bell अपने दोस्तों से मिलती है और उन्हें पेरीविंकल के बारे में बताती है, जिससे वो बहुत खुश होते हैं। tinker bell अपने दोस्तों को अपने एक मिशन में साथ देने के लिए कहती है, जिसके लिए वो राज़ी हो जाती है और इसके बाद tinker bell अपने दोस्तों के साथ मिलकर कोई यंत्र बनाने की कोशिश करने लगती है। कुछ समय बाद वहाँ पर बाकी की फेरिस भी आ जाती है, जो tinker bell और उसके दोस्तों को साथ मिलकर काम करते हुए देखकर हैरान थी। tinker bell के फ्रेंड्स सारी फेरिस को tinker bell की सिस्टर पेरीविंकल के बारे में बता देते हैं, जिससे सारी फेरिस भी खुश हो जाती है। अब सारी फेरिस tinker bell से उसकी सिस्टर के बारे में पूछती है, जिस पर tinker bell सारी फेरिस को अपनी सिस्टर पेरीविंकल के बारे में बताती है और उन्हें अपने मिशन में साथ देने के लिए कहती है, जिस पर सारी फेरिस राज़ी हो जाती है और वो सभी साथ में मिलकर स्नो मशीन बनाने लगती है ताकि tinker bell अपनी सिस्टर को पिक्सी ओलो में ला सके। अगले दिन tinker bell snow maker machine को लेकर अपने दोस्तों के साथ पिक्सी ओलो और विंटरवुड के बॉर्डर पर आ जाती है, जहां पर पेरीविंकल भी अपने दोस्तों के साथ आई हुई थी। पेरीविंकल और उसके फ्रेंड्स स्नो मेकर मशीन को देखकर पूरी तरह से हैरान थी, क्योंकि उन्हें कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर स्नो मेकर मशीन काम कैसे करेगी। इसके बाद एक बड़े से आइस ब्लॉक को स्नो मेकर मशीन से अटैच किया जाता है, जिसके बाद स्नो मेकर मशीन स्नोफॉल बनाना स्टार्ट कर देता है। ये देखकर सभी बहुत खुश होते हैं। अब पेरीविंकल स्नो मेकर मशीन के द्वारा बनाई गई स्नोफॉल की मदद से tinker bell के साथ पिक्सी ओलो में आ जाती है और पेरीविंकल के फ्रेंड्स वापस चले जाते हैं। लेकिन विंटरवुड के किंग लॉर्ड मिलोरी का स्नो आउल एक पेड़ पर बैठकर ये सब देख रहा था और इसके बाद वो लॉर्ड मिलोरी को सारी बातें बताने के लिए निकल पड़ता है। पेरी विंकल पिक्सी होलो में आकर खूब एंजॉय करती है, क्योंकि यहाँ पर उसे खूबसूरत मछलियाँ, कलरफुल रेनबो, खिलते हुए फूलों के बगीचे और भी बहुत सी खूबसूरत चीजें देखने को मिलती है, जिन्हें पेरीविंकल ने कभी नहीं देखा था। पिक्सी होलो में पेरीविंकल tinker bell की फ्रेंड्स और बाकी की फेरी से भी मिलती है, जिससे वो बहुत खुश होती है। tinker bell सभी फेरिस को बताती है कि पेरीविंकल अभी कुछ दिनों तक और पिक्सी होलो में रहकर वहाँ की खूबसूरती को देखेगी और एंजॉय करेगी, लेकिन अचानक से पेरीविंकल की हालत खराब होना शुरू हो जाती है, क्योंकि पिक्सी होलो में विंटरवुड के मुकाबले काफी ज्यादा गर्मी थी और स्नो मेकर मशीन भी अच्छे से स्नोफॉल नहीं बना पा रहा था। इसके बाद tinker bell जल्दी से पेरीविंकल को विंटरवुड में ले आती है, क्योंकि पिक्सी होलो में रहने में पेरीविंकल को काफी ज्यादा प्रॉब्लम हो रही थी। अब वहाँ पर विंटरवुड के किंग लॉर्ड मिलोरी भी वहाँ पर आ जाते हैं, क्योंकि उनके स्नो आउल ने उन्हें सब कुछ बता दिया था। लॉर्ड मिलोरी पेरीविंकल को अपने पंख ऊपर करने के लिए कहती है और जब पेरीविंकल अपने पंख ऊपर करती है तो स्नो के संपर्क में आने के बाद पेरीविंकल के पंख पूरी तरह से ठीक हो जाते हैं और अब वो पहले की तरह उड़ पा रही थी। लॉर्ड मिलोरी पेरीविंकल को समझाते हैं कि अब तुम कभी भी पिक्सी होलो में नहीं जाओगी, जिस पर tinker bell बोलती है कि हम दोनों बहनें हैं और आप हमें एक दूसरे से अलग नहीं कर सकते। अब यहाँ पर पिक्सी होलो की क्वीन क्लेरिन भी आ जाती है, जो tinker bell को बताती है कि पिक्सी होलो की किसी भी फेरी के विंटरवुड में न जाने का रूल लॉर्ड मिलोरी ने नहीं बल्कि मैंने बनाया है। इसके बाद tinker bell और पेरीविंकल आखिरी बार गले मिलती है। अब लॉर्ड मिलेरी विंटरवुड में वापस जाने से पहले स्नो मेकर मशीन को डिस्ट्रॉय करने के लिए उसे नदी में गिरा देते हैं, लेकिन स्नो मेकर मशीन डिस्ट्रॉय नहीं होता बल्कि नदी में फंसकर बर्फ का एक तूफान बनाने लगता है, जिसके बारे में किसी को भी कुछ पता नहीं था। इसके बाद हम क्वीन क्लेरिन को tinker bell के साथ देखते हैं, जहां पर क्वीन क्लेरिन tinker bell को पिक्सी होलो की किसी भी फेरी को विंटरवुड में न जाने देने के पीछे की वजह बताते हुए एक कहानी सुनाती है, जिसमें वो बताती है कि सालों पहले एक पिक्सी होलो फेरी और विंटरवुड फेरी को एक दूसरे से प्यार हो गया और वो दोनों अपने राज्य के बॉर्डर को एक दूसरे के साथ शेयर करके साथ में रहना चाहते थे। लेकिन इस दौरान जब एक फेरी का पंख टूट गया तो फिर किसी ने भी उसका ख्याल नहीं रखा और वो बिल्कुल अकेला हो गया और ये किसी और के साथ ना हो, इसीलिए नियम बनाए गए कि पिक्सी होलो की कोई भी फेरी विंटरवुड में नहीं जाएगी। वहीं दूसरी तरफ विंटरवुड में लॉर्ड मिलोरी भी पेरीविंकल को ये कहानी बता रहे होते हैं। पिक्सी होलो के बॉर्डर पर स्नो मेकर मशीन के द्वारा बनाए गए बर्फीले तूफान के बारे में जब क्वीन क्लेरिन को पता चलता है तो सभी फेरिस के साथ पिक्सी होलो के बॉर्डर पर आ जाती है और सभी फेरिस के साथ में मिलकर किसी तरह बहुत मुश्किल से स्नो मेकर को नीचे नदी में गिरा देती है। लेकिन अब तक काफी देर हो चुकी थी, क्योंकि स्नो मेकर के द्वारा बनाए गए बर्फीले तूफान की वजह से अब पिक्सी होलो के पेड़ पौधे जमने लगे थे। क्वीन क्लेरिन सारी फेरी को बताती है कि अगर पिक्सी होलो का पिक्सी डस्ट ट्री भी बर्फीली तूफान की वजह से बाकी के ट्रीज की तरह मारा गया तो पिक्सी ओलो की सारी फेरी पहले की तरह नहीं उड़ पाएगी, क्योंकि पिक्सी डस्ट की मदद से ही पिक्सी ओलो की फेरीज उड़ सकती थी। इसके बाद सारी फेरीज मिलकर सबसे पहले पिक्सी ओलो के Animals को बर्फीले तूफ़ान से बचाने की कोशिश करने लगती है। अब tinker bell जब पेरीविंकल के द्वारा दिए गए नीले फ्लावर को देखती है तो पूरी तरह से हैरान हो जाती है, क्योंकि वो फ्लावर अभी भी पूरी तरह से ठीक था। tinker bell इसके बारे में जानने के लिए विंटरवुड की तरफ़ पेरीविंकल से मिलने के लिए निकल पड़ती है, लेकिन रास्ते में वो नीचे गिर जाती है, जिससे उसका एक पंख डैमेज हो जाता है। विंटरवुड पहुंचकर tinker bell पेरीविंकल से फ्लावर के अभी तक सुरक्षित रहने का कारण पूछती है, जिस पर गिलिस उसे बताती है कि ये फ्लावर अभी तक इसलिए बिल्कुल सुरक्षित है, क्योंकि फ्लावर के चारों तरफ़ मौजूद स्नो किसी ब्लैंकेट की तरह काम कर रहे थे, जिसके अंदर का टेम्परेचर बाहर के टेम्परेचर से गर्म था। यह सब जानकर tinker bell को एक आइडिया आता है कि अगर वो किसी तरह पिक्सी डस्ट ट्री को भी बर्फीले तूफ़ान से बचाने के लिए स्नो से कवर कर दे तो पिक्सी डस्ट ट्री बिल्कुल सेफ़ रहेगा। इसके बाद tinker bell periwinkle fairy और उसकी फ्रेंड्स के साथ पिक्सी ओलो में पिक्सी डस्ट ट्री के पास आ जाती है, जहाँ पर वो पिक्सी डस्ट ट्री को आइस से कवर करके बचाने की कोशिश करती है, लेकिन पिक्सी डस्ट ट्री काफ़ी ज़्यादा बड़ा था, जिसे पूरी तरह से आइस से कवर करने में काफ़ी ज़्यादा समय लगने वाला था। अब यहाँ पर लॉर्ड मिलोरी भी अपने आउल पर बैठकर डीवे और बाकी के फेरीज के साथ पिक्सी ओलो में आ जाते हैं, जहाँ पर वो पिक्सी ओलो को आइस से कवर करके उसे बचाने की कोशिश करते हैं और क्वीन क्लेरिन के साथ ही पिक्सी ओलो के सभी फेरीज की मदद करते हैं। पिक्सी ओलो के पूरी तरह से बर्फ़ में जमने के बाद पिक्सी ओलो की फेरीज सुरक्षित रहने के लिए अपने शेल्टर में चली जाती है। क्वीन क्लेरिन को पिक्सी ओलो के पूरी तरह से बर्फ़ में जमने के बाद काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी और उन्हें ठंड लग रही थी, जिसे देखते हुए लॉर्ड मिलोरी अपना जैकेट उतार कर क्वीन क्लेरिन को दे देते हैं और यहाँ पर हम लॉर्ड मिलोरी के एक टूटे हुए पंख को भी देखते हैं, जिससे हमें पता चलता है कि क्वीन क्लेरिन और लॉर्ड मिलोरी tinker bell और पेरीविंकल को जिन दो फेरिस के प्यार की कहानी सुना रहे थे, वो ये दोनों ही थे, जिसकी वजह से पिक्सी ओलो और विंटरवुड एक दूसरे से अलग हुए थे। वो कपल्स कोई और नहीं, बल्कि क्वीन क्लेरिन और लॉर्ड मिलोरी है। अगले दिन जब सुबह होती है और सूरज की किरण पिक्सी डस्ट ट्री के ऊपर पड़ती है तो ट्री के ऊपर का आइस मेल्ट हो जाता है और पिक्सी डस्ट वापस से बनना शुरू हो जाता है, जिसे देखकर क्वीन फेरी और बाकी की सभी फेरीज बहुत खुश होती है। लेकिन यहाँ पर tinker bell रिवील करती है कि अब वो हवा में नहीं उड़ सकती, क्योंकि उसका एक पंख विंटर वुड जाने के दौरान डैमेज हो चुका था। ये सब जानकर सारी फेरीज बहुत दुखी होती है और लॉर्ड मिलोरी क्वीन क्लेरिन से कहते हैं कि ये सब हमारी वजह से हुआ है, हमें tinker bell और पेरीविंकल को एक दूसरे से अलग नहीं करना चाहिए था। अब tinker bell पेरीविंकल को वापस से विंटरवुड में जाने के लिए कहती है, क्योंकि सूरज की धूप की वजह से पिक्सी ओलो की स्नो मेल्ट हो रही थी और पिक्सी ओलो वापस से पहले की तरह बन रहा था।
वापस जाने से पहले tinker bell और पेरीविंकल आखिरी बार एक दूसरे से गले मिलती है, लेकिन इस दौरान उन दोनों के विंग्स जब एक दूसरे के पास आते हैं तो एक तेज रोशनी होती है और tinker bell का कटा हुआ विंग पूरी तरह से ठीक हो जाता है। ये देखकर सारी फेरीज बहुत खुश होती है और लॉर्ड मिलोरी और क्वीन क्लेरिन एक बार फिर से एक दूसरे के क्लोज आ जाते हैं और अपने राज्य को एक दूसरे के राज्य के लिए खोल देते हैं, यानी कि अब पिक्सी होलो की फेरीज बड़ी आसानी से विंटरवुड में जा सकती थी और विंटरवुड की फेरीज पिक्सी होलो में आ सकती थी। इसके बाद tinker bell और बाकी की फेरीज विंटरवुड में आकर खूब एंजॉय करती है और लॉर्ड मिलोरी और क्वीन क्लेरिन भी एक दूसरे के साथ बहुत खुश होती है और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। गाइस अगर आप ऐसी ही और वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप एंड स्क्रीन पर क्लिक करके इन वीडियोस को भी वॉच कर सकते हैं। साथ ही इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया। Thanks for watching.